C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय चौदह, गुणनखंडन। पृष्ठ संख्या 230, चौदह दशमलव दो दशमलव चार, कोष्ठक में x जमा a, कोष्ठक में x जमा b के रूप के गुणनखंड। आइए अब चर्चा करें कि हम एक चर वाले व्यंजकों जैसे x वर्ग जमा पाँच एक्स जमा छः, y वर्ग घटा सात वाई जमा बारह, z वर्ग घटा चार z घटा बारह, तीन एम वर्ग जमा नौ एम जमा छः इत्यादि के गुणनखंड किस प्रकार कर सकते हैं। ध्यान दीजिए कि ये व्यंजक कोष्ठक में a जमा b का वर्ग या कोष्ठक में a घटा b का वर्ग के प्रकार के नहीं हैं, अर्थात ये पूर्ण वर्ग नहीं हैं। उदाहरणार्थ x वर्ग जमा पाँच एक्स जमा छः में पद छः एक पूर्ण वर्ग नहीं है। स्पष्टतः इस प्रकार के व्यंजक कोष्ठक में a वर्ग घटा b वर्ग के प्रकार के भी नहीं हैं, परंतु ये x वर्ग जमा कोष्ठक में a जमा b, x जमा ab के प्रकार के प्रतीत होते हैं। इसलिए इस प्रकार के गुणनखंड करने के लिए हम पिछले अध्याय में अध्ययन की गई सर्वसमिका सात का प्रयोग कर सकते हैं। यह सर्वसमिका है कोष्ठक में x जमा a, कोष्ठक में x जमा b बराबर है x वर्ग जमा कोष्ठक में a जमा b, x जमा ab। यह पंक्ति चार है। इसके लिए हमें x के गुणांक यानी कोएफिशिएंट और अचर पद को समझना होगा। आइए निम्नलिखित उदाहरण में समझें कि ऐसा किस प्रकार किया जाता है। पृष्ठ संख्या 231, उदाहरण 9, x वर्ग जमा पाँच एक्स जमा छः के गुणनखंड कीजिए। हल, यदि हम सर्वसमिका चार के दाएँ पक्ष आरएचएस से x वर्ग जमा पाँच एक्स जमा छः की तुलना करें तो हम पाएँगे कि ए बी बराबर है छः और a जमा b बराबर है पाँच। यहाँ से हमें a और b ज्ञात करने चाहिए। तब कोष्ठक में x जमा a और कोष्ठक में x जमा b गुणनखंड होंगे। यदि a b बराबर है छः तो इसका अर्थ है कि a और b संख्या छः के गुणनखंड हैं। आइए a बराबर है छः और b बराबर है एक लेकर प्रयास करें। इन मानों के लिए a जमा b बराबर है सात और पाँच नहीं है, इसलिए यह विकल्प सही नहीं है।
आइए a बराबर है दो और b बराबर है तीन लेकर प्रयास करें। इसके लिए a जमा b बराबर है पाँच, जो ठीक वही है जो हम चाहते हैं। तब इस दिए हुए व्यंजक का गुणनखंड रूप कोष्ठक में x जमा दो, कोष्ठक में x जमा तीन है। व्यापक रूप में x वर्ग जमा px जमा q के प्रकार के बीजीय व्यंजक के गुणनखंड करने के लिए हम q के अर्थात अचर पद के दो गुणनखंड a और b इस प्रकार ज्ञात करते हैं कि ab बराबर है q और a जमा b बराबर p हो। तब यह व्यंजक हो जाता है x वर्ग जमा कोष्ठक में a जमा b x जमा ab या x वर्ग जमा ax जमा bx जमा ab या x कोष्ठक में x जमा a जमा b कोष्ठक में x जमा a या कोष्ठक में x जमा a कोष्ठक में x जमा b जो वांछित गुणनखंड हैं। उदाहरण 10 y वर्ग घटा सात y जमा बारह के गुणनखंड ज्ञात कीजिए। हल, हम समझते हैं कि बारह बराबर है तीन गुणा चार और तीन जमा चार बराबर है सात, इसलिए y वर्ग घटा सात y जमा बारह बराबर है y वर्ग घटा तीन y घटा चार y जमा बारह बराबर है y कोष्ठक में y घटा तीन घटा y कोष्ठक में y घटा तीन बराबर है कोष्ठक में y घटा तीन कोष्ठक में y घटा चार। ध्यान दीजिए कि इस बार हमने a और b ज्ञात करने के लिए दिए हुए व्यंजक की तुलना सर्वसमिका चार से नहीं की। पर्याप्त अभ्यास के बाद आपको दिए हुए व्यंजकों के गुणनखंड करने के लिए उनकी तुलना सर्वसमिकाओं के व्यंजकों से करने की आवश्यकता नहीं है तथा आप सीधे ही गुणनखंड कर सकते हैं, जैसा हमने ऊपर किया है। उदाहरण 11 z वर्ग घटा चार z घटा बारह के गुणनखंड प्राप्त कीजिए। हल, यहाँ ए बी बराबर है घटा बारह। इसका अर्थ है कि a और b में से एक ऋणात्मक है, साथ ही a जमा b बराबर है घटा चार। इसका अर्थ है कि बड़े संख्यात्मक मान वाला ऋणात्मक है। हम a बराबर है घटा चार और b बराबर है तीन लेकर प्रयास करते हैं, परंतु यह कार्य नहीं करेगा क्योंकि a जमा b बराबर है घटा एक।
इनसे अगले संभव मान a बराबर है घटा छः और b बराबर है दो हैं, तब a जमा b बराबर है घटा चार, जो हमें चाहिए। अतः z वर्ग घटा चार z घटा बारह बराबर है z वर्ग घटा छह z जमा दो z घटा बारह बराबर है z कोष्ठक में z घटा छः जमा दो कोष्ठक में z घटा छः बराबर है कोष्ठक में z घटा छः कोष्ठक में z जमा दो। पृष्ठ संख्या 232 उदाहरण बारह। तीन एम वर्ग जमा नौ एम जमा छः के गुणनखंड प्राप्त कीजिए। हल, हम समझते हैं कि तीन सभी पदों का एक सार्वगुणनखंड है, अतः तीन एम वर्ग जमा नौ एम जमा छः बराबर है तीन कोष्ठक में m वर्ग जमा तीन एम जमा दो। अब m वर्ग जमा तीन एम जमा दो बराबर है m वर्ग जमा m जमा दो एम जमा दो, क्योंकि दो बराबर है एक गुणा दो बराबर है m कोष्ठक में m जमा एक जमा दो कोष्ठक में m जमा एक बराबर है कोष्ठक में m जमा एक कोष्ठक में m जमा दो। अतः तीन एम वर्ग जमा नौ एम जमा छः बराबर है तीन कोष्ठक में m जमा एक कोष्ठक में m जमा दो। प्रश्नावली चौदह दशमलव दो। एक। निम्नलिखित व्यंजकों के गुणनखंड कीजिए। एक, ए वर्ग जमा आठ ए जमा सोलह। दो, पी वर्ग घटा दस पी जमा पच्चीस। तीन, पच्चीस एम वर्ग जमा तीस एम जमा नौ। चार, उनचास वाई वर्ग जमा चौरासी वाई जेड जमा छत्तीस जेड वर्ग। पाँच, चार एक्स वर्ग घटा आठ एक्स जमा चार। छः, एक सौ इक्कीस बी वर्ग घटा अठासी बी सी जमा सोलह सी वर्ग। सात, कोष्ठक में एल जमा एम का वर्ग घटा चार एल एम। संकेत, पहले कोष्ठक में एल जमा एम का वर्ग को प्रसारित कीजिए। आठ, ए की घात चार जमा दो ए वर्ग बी वर्ग जमा बी की घात चार। गुणनखंड कीजिए। एक, चार पी वर्ग घटा नौ क्यू वर्ग। दो, तिरसठ ए वर्ग घटा एक सौ बारह बी वर्ग। तीन, उनचास एक्स वर्ग घटा छत्तीस। चार, सोलह एक्स की घात पाँच घटा एक सौ चवालीस एक्स की घात तीन।
पाँच, कोष्ठक में L जमा m की घात दो घटा कोष्ठक में L घटा m की घात दो। छः, नौ एक्स वर्ग वाई वर्ग घटा सोलह। सात, कोष्ठक में x वर्ग घटा दो एक्स वाई जमा y वर्ग घटा z वर्ग। आठ, पच्चीस ए वर्ग घटा चार बी वर्ग जमा अट्ठाईस बी सी घटा उनचास सी वर्ग। तीन, निम्नलिखित व्यंजकों के गुणनखंड कीजिए। एक, ए एक्स वर्ग जमा बी एक्स। दो, सात पी वर्ग जमा इक्कीस क्यू वर्ग। तीन, दो एक्स की घात तीन जमा दो एक्स वाई वर्ग जमा दो एक्स जेड वर्ग। चार, ए एम वर्ग जमा बी एम वर्ग जमा बी एन वर्ग जमा ए एन वर्ग। पाँच, कोष्ठक में एल एम जमा एल जमा एम जमा एल। छ, वाई कोष्ठक में वाई जमा जेड जमा नौ कोष्ठक में वाई जमा जेड। सात, पाँच वाई वर्ग घटा बीस वाई घटा आठ जेड जमा दो वाई जेड। आठ, दस ए बी जमा चार ए जमा पाँच बी जमा दो। नौ, छः एक्स वाई घटा चार वाई जमा छः घटा नौ एक्स। गुणनखंड कीजिए। एक, ए की घात चार घटा बी की घात चार। दो, पी की घात चार घटा इक्यासी। तीन, एक्स की घात चार घटा कोष्ठक में y जमा z की घात चार। चार, x की घात चार घटा कोष्ठक में x घटा z की घात चार। पाँच, a की घात चार घटा दो ए वर्ग बी वर्ग जमा b की घात चार। पाँच, निम्नलिखित व्यंजकों के गुणनखंड कीजिए। एक, पी वर्ग जमा छः पी जमा आठ। दो, क्यू वर्ग घटा दस क्यू जमा इक्कीस। तीन, पी वर्ग जमा छः पी घटा सोलह। चौदह दशमलव तीन, बीजीय व्यंजकों का विभाजन। हम सीख चुके हैं कि बीजीय व्यंजकों को किस प्रकार जोड़ा और घटाया जाता है। हम यह भी जानते हैं कि दो व्यंजकों को किस प्रकार गुणा किया जाता है, परंतु हमने एक बीजीय व्यंजक से दूसरे व्यंजक के विभाजन पर अभी तक चर्चा नहीं की है। इस अनुच्छेद में हम यही करना चाहते हैं।
पृष्ठ संख्या 233। आपको याद होगा कि विभाजन यानी डिवीजन और गुणन यानी मल्टीप्लिकेशन की प्रतिलोम संक्रिया है। इस प्रकार सात गुणा आठ बराबर है छप्पन से छप्पन भाग आठ बराबर है सात या छप्पन भाग सात बराबर है आठ प्राप्त होता है। यही हम बीजीय व्यंजकों के विभाजन या भाग देने के लिए भी कर सकते हैं। उदाहरणार्थ एक, दो एक्स गुणा तीन एक्स वर्ग बराबर है छह एक्स की घात तीन, अतः छह एक्स की घात तीन भाग दो एक्स बराबर है तीन एक्स वर्ग तथा साथ ही छह एक्स की घात तीन जमा तीन एक्स वर्ग बराबर है दो एक्स। दो, पांच एक्स कोष्ठक में एक्स जमा चार बराबर है पांच एक्स वर्ग जमा बीस एक्स, अतः कोष्ठक में पांच एक्स वर्ग जमा बीस एक्स भाग पांच एक्स बराबर है एक्स जमा चार तथा साथ ही कोष्ठक में पांच एक्स वर्ग जमा बीस एक्स भाग कोष्ठक में एक्स जमा चार बराबर है पांच एक्स। अब हम ध्यानपूर्वक समझेंगे कि एक व्यंजक को अन्य व्यंजक से किस प्रकार विभाजित किया जा सकता है। प्रारंभ करने के लिए हम एक एक पदी यानी मोनोमियल का एक अन्य एक पदी से विभाजन पर विचार करेंगे। चौदह दशमलव तीन दशमलव एक एक पदी का एक अन्य एक पदी से विभाजन। छह एक्स की घात तीन भाग दो एक्स पर विचार कीजिए। हम दो एक्स और छह एक्स की घात तीन को अखंडनीय गुणनखंड रूपों में लिख सकते हैं। दो एक्स बराबर है दो गुणा एक्स, छह एक्स की घात तीन बराबर है दो गुणा तीन गुणा एक्स गुणा एक्स गुणा एक्स। अब हम दो एक्स को अलग करने के लिए छह एक्स की घात तीन के गुणनखंडों के समूह बनाते हैं। छह एक्स की घात तीन बराबर है दो गुणा एक्स गुणा कोष्ठक में तीन गुणा एक्स गुणा एक्स बराबर है दो एक्स गुणा तीन एक्स वर्ग। इस प्रकार छह एक्स की घात तीन भाग दो एक्स बराबर है तीन एक्स वर्ग। सार्व गुणनखंडों को निरस्त करने की एक संक्षिप्त विधि वह है जो हम संख्याओं के विभाजन में करते हैं, जैसे सतहत्तर भाग सात बराबर है सतहत्तर बटा सात बराबर है सात गुणा ग्यारह बटा सात बराबर है ग्यारह। इसी प्रकार छह एक्स की घात तीन भाग दो एक्स बराबर है छह एक्स की घात तीन बटा दो एक्स बराबर है दो गुणा तीन गुणा एक्स गुणा एक्स गुणा एक्स बटा दो गुणा एक्स बराबर है तीन गुणा एक्स गुणा एक्स बराबर है तीन एक्स वर्ग।
उदाहरण तेरह, निम्नलिखित विभाजन कीजिए। एक, घटा बीस एक्स की घात चार भाग दस एक्स वर्ग। दो, सात एक्स वर्ग वाई वर्ग जेड वर्ग भाग चौदह एक्स वाई जेड। हल एक, घटा बीस एक्स की घात चार बराबर है घटा दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा एक्स गुणा एक्स गुणा एक्स गुणा एक्स, दस एक्स वर्ग बराबर है दो गुणा पाँच गुणा एक्स गुणा एक्स। अतः कोष्ठक में घटा बीस एक्स की घात चार भाग दस एक्स वर्ग बराबर है घटा दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा एक्स गुणा एक्स गुणा एक्स गुणा एक्स भाग दो गुणा पाँच गुणा एक्स गुणा एक्स बराबर है घटा दो गुणा एक्स गुणा एक्स बराबर है घटा दो एक्स वर्ग। पृष्ठ संख्या दो सौ चौंतीस। दो, सात एक्स वर्ग वाई वर्ग जेड वर्ग भाग चौदह एक्स वाई जेड बराबर है सात गुणा एक्स गुणा एक्स गुणा वाई गुणा वाई गुणा जेड गुणा जेड बटा दो गुणा सात गुणा एक्स गुणा वाई गुणा जेड बराबर है एक्स गुणा वाई गुणा जेड बटा दो बराबर है एक बटा दो एक्स वाई जेड। प्रयास कीजिए, भाग दीजिए। एक, चौबीस एक्स वाई वर्ग जेड की घात तीन को छः वाई जेड वर्ग से, दो, तिरसठ ए वर्ग बी की घात चार सी की घात छः को सात ए वर्ग बी वर्ग सी की घात तीन से। चौदह दशमलव तीन दशमलव दो, एक बहुपद का एक एक पदी से विभाजन। आइए एक त्रिपद यानी ट्राइनोमियल चार वाई की घात तीन जमा पाँच वाई वर्ग जमा छह वाई एक पदी दो वाई से विभाजन पर विचार करें। चार वाई की घात तीन जमा पाँच वाई वर्ग जमा छह वाई बराबर है कोष्ठक में दो गुणा दो गुणा वाई गुणा वाई गुणा वाई जमा कोष्ठक में पाँच गुणा वाई गुणा वाई जमा कोष्ठक में दो गुणा तीन गुणा वाई। यहाँ हम बहुपद यानी पॉलिनोमियल के प्रत्येक पद को गुणनखंड के रूप में लिखते हैं। हम पाते हैं कि दो गुणा वाई दो पदों में एक सार्वगुणनखंड है। साथ ही हम इसे तीसरे पद पाँच वाई वर्ग के लिए भी एक सार्वगुणनखंड के रूप में बदल सकते हैं।
तब हम प्राप्त करते हैं चार y की घात तीन जमा पाँच y वर्ग जमा छः y बराबर है दो गुणा y गुणा कोष्ठक में दो गुणा y गुणा y जमा दो गुणा y गुणा कोष्ठक में पाँच बटा दो गुणा y जमा दो गुणा y गुणा तीन बराबर है दो y कोष्ठक में दो y वर्ग जमा दो y कोष्ठक में पाँच बटा दो y जमा दो y कोष्ठक में तीन बराबर है दो y कोष्ठक में दो y वर्ग जमा पाँच बटा दो y जमा तीन। सार्वगुणनखंड दो y को अलग दर्शाया गया है। अतः कोष्ठक में चार y की घात तीन जमा पाँच y वर्ग जमा छः y भाग दो y बराबर है चार y की घात तीन जमा पाँच y वर्ग जमा छः y बटा दो y बराबर है दो y कोष्ठक में दो y वर्ग जमा पाँच बटा दो y जमा तीन बटा दो y बराबर है दो y वर्ग जमा पाँच बटा दो y जमा तीन। वैकल्पिक रूप में हम त्रिपद के प्रत्येक पद को निरस्तीकरण की विधि का प्रयोग करते हुए उस एक पदी से भाग दे सकते थे। कोष्ठक में चार y की घात तीन जमा पाँच y वर्ग जमा छः y भाग दो y बराबर है चार y की घात तीन जमा पाँच y वर्ग जमा छः y बटा दो y बराबर है चार y की घात तीन बटा दो y जमा पाँच y वर्ग बटा दो y जमा छः y बटा दो y बराबर है दो y वर्ग जमा पाँच बटा दो y जमा तीन। यहाँ हम अंश में बहुपद के प्रत्येक पद को हर में एक पदी से भाग देते हैं। उदाहरण चौदह, उपरोक्त दोनों विधियों का प्रयोग करते हुए चौबीस कोष्ठक में x वर्ग y z जमा x y वर्ग z जमा x y z वर्ग को आठ एक्स वाई जेड से भाग दीजिए। पृष्ठ संख्या 235 हल 24 कोष्ठक में x वर्ग y z जमा x y वर्ग z जमा x y z वर्ग बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा कोष्ठक प्रारंभ, कोष्ठक में x गुणा x गुणा y गुणा z जमा कोष्ठक में x गुणा y गुणा y गुणा z जमा कोष्ठक में x गुणा y गुणा z गुणा z कोष्ठक अंत बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा x गुणा y गुणा z गुणा कोष्ठक में x जमा y जमा z सार्वगुणनखंड बाहर लाने पर बराबर है आठ गुणा तीन गुणा एक्स वाई जेड गुणा कोष्ठक में x जमा y जमा z, अतः चौबीस कोष्ठक में x वर्ग वाई जेड जमा एक्स वाई वर्ग z जमा एक्स वाई जेड वर्ग भाग आठ एक्स वाई जेड बराबर है आठ गुणा तीन गुणा एक्स वाई जेड गुणा कोष्ठक में x जमा y जमा z बटा आठ गुणा एक्स वाई जेड बराबर है तीन गुणा कोष्ठक में x जमा y जमा z बराबर है तीन कोष्ठक में x जमा y जमा z वैकल्पिक रूप में चौबीस कोष्ठक में x वर्ग वाई जेड जमा एक्स वाई वर्ग z जमा एक्स वाई जेड वर्ग भाग आठ एक्स वाई जेड बराबर है चौबीस एक्स वर्ग वाई जेड भाग आठ एक्स वाई जेड जमा चौबीस एक्स वाई वर्ग जेड भाग आठ एक्स वाई जेड जमा चौबीस एक्स वाई जेड वर्ग भाग आठ एक्स वाई जेड बराबर है तीन एक्स जमा तीन वाई जमा तीन जेड बराबर है तीन कोष्ठक में एक्स जमा वाई जमा जेड। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.